व्रिंदावन की 25 लाख वाली कथा व्रिंदावन से बिहार तक मामला गरम व्रिंदावन में काना की आस्था खा अनोखा मामला सामने आया है जा काना की कथा कानून की चोखट पर पहुँच गई है व्रिंदावन में एक ऐसा मुकर्दम दर्ज हुआ है जिसकी गूज बिहार तक सुनाई दे रही है दरसल पूरा मामला क्या है ये हम आपको समझाते है बिहार राजे के पठना में मैंनपुरा मल्टी निवासी इंदू देवी ने व्रिंदावन के गौधि प्रम निवासी कथा बाचक व्रजराज महराज और उनकी पतनी सुधासरन के विरुद्ध एफायार दर्ज कराई है महिला शुरुदावन ने बताया कि उनके पती सुधासरन ने चिकत्सा भिवाग से सेवा निवरत होने के बाद एक दिन टीवी पर कथा बाचक बिरजराज की कथा सुनी और प्रिभावित हो गए टीवी पर दिये मुवाइल नमबर पर संपर किया और कथा बाद भी हुई महिले शुरुदावलु का आरूप है कि कथा वाचक ने वरिनावन वाज करा कर कृष्ण भक्ती कराने और मुक्ती के लिए साधना कराने के लिए शुरुदावलु दंपती से 25 लाग रुपे हड़ाप लिये कोतवाली प्रिभारी आनत कुमार शाही ने बताया कि सस्पी के आदिश पर पत्ना की पीरित महिला की तहरीर पर कथा वाचक और उनकी पत्नी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया लेकिन जब इस पूरे मामले में महराज जी से बात हुई तो पता जला कि कतावाचक महराज इन आरोपों पर एक बड़ा खुलासा करने वाले हैं आने वाले दिनों में महराज इस मामले से पर्दा हटाएंगे बहराल पुलिस पूरे मामले की छानवीन मचूटी है अब देखना होगा कि किसके आरोपों में कितनी सच्चाई है मचुरा से सत्पाल सिंग की रिपोर्ट